The Lallantop के सौरभ द्विवेदी जी, इन्हें तो आप सब जानते ही होंगे, अगर नहीं जानते तो आपको बता दें कि ये एक बहुत अच्छे पत्रकार हैं। लल्लन टॉप के करता धरता सर्वे सर्वा सब कुछ यही हैं। हर दिन सौरभ जी का उनके चैनल the Lallan top पर शाम को एक शो आता है जिसका नाम है the Lallan top show. अब रोज की तरह ही नौ अप्रैल को Saurabh ji the Lallantop show में आए और मुद्दा था Coronavirus पर न्यूजीलैंड की पीएम का उसे कंट्रोल करने की कला। अब इसमें बहुत तारीफ की सौरभ सर ने न्यूजीलैंड की महिला पीएम की, लेकिन अब हमारे मन में ये सवाल उठता है कि क्या वाकई New Zealand PM corona virus control को लेकर इतनी तारीफ बनती है? तो चलिए एक नजर डालते हैं कि किन किन मुद्दों पर सौरभ सर ने न्यूजीलैंड को बेहतर कहा और ये समझते हैं साथ ही साथ क्यों इस मुद्दे पर सौरभ द्विवेदी जी गलत हैं। अब जो सबसे पहली बात सौरभ द्विवेदी जी ने कही है वो कुछ ऐसी है कि न्यूजीलैंड में कोरोना लगभग खत्म हो गया है। क्यों? क्योंकि वहां तीन दिनों से Coronavirus के केस कम मिल रहे हैं, जिसका जवाब ये है हाँ ये सच है, वहां पर कोरोना के मामले तीन दिनों से दो चार कम ही निकल के आ रहे हैं। लेकिन इससे ये नहीं कहा जा सकता कि न्यूजीलैंड में Coronavirus खत्म होने को है। जब तक नए मामले आने बंद नहीं होंगे तब तक इसे पूर्ण कोरोना मुक्त नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि जो मामला निकल कर आ रहे हैं उनके परिवार वाले भी इससे संक्रमित हो सकते हैं, जिसका नतीजा बाद में निकलेगा। अब जो थी दूसरी बात वो थी ये कि सौरभ द्विवेदी ने कहा कि न्यूजीलैंड की पीएम ने अट्ठाईस केस रहते ही विदेशी यात्राओं पर रोक लगा दी थी। तो अब यहाँ पर जनसंख्या के अनुपात के अनुसार जिस समय पर विदेशी यात्राएं रद्द की गई उसी अनुपात के अनुसार पर लगभग सभी देशों ने दिसंबर में चीन में Coronavirus फैलने पर चीन की यात्रा करने पर प्रतिबंध लगा दिया था, जो कि एक कॉमन बात थी जो सभी देशों ने कर डाली थी। वहीं जो तीसरी बात थी वो कुछ ऐसी थी, सौरभ द्विवेदी ने कहा कि पीएम ने देश में तब लॉकडाउन कर दिया जब यह मात्र विदेश से आए हुए लोगों तक ही सीमित था, और हम आपको बताना चाहते हैं कि भारत में भी लॉकडाउन उसी दिन किया गया जब न्यूजीलैंड ने किया था, और तब भारत में मात्र दो सौ पचासी केस थे। ये भी न्यूजीलैंड पीएम का एक मिला जुला कदम था, लगभग जो कि भारत जैसा ही था। भारत में जब दो सौ पचास केस थे तब लॉकडाउन किया गया और न्यूजीलैंड में एक सौ दस केस थे तब लॉकडाउन किया गया। अब आखिर में चौथी और सबसे महत्वपूर्ण बात जो कि सौरभ द्विवेदी जी द्वारा की गई थी वो कुछ ये थी कि न्यूजीलैंड की पीएम ने वहां के नागरिकों को अड़तालीस घंटे दिए थे जरूरी सामान जुटाने के लिए। इसे सौरभ द्विवेदी जी सराहनीय कार्य बता रहे हैं, लेकिन यह कितना खतरनाक हो सकता था आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते। इससे हजारों लाखों लोगों की जान जा सकती थी, चारों तरफ अफरा तफरी और भगदड़ मच सकती थी, जिसको रोकना बिल्कुल भी मुमकिन नहीं हो पाता। लॉकडाउन पर जरूरी सामान एकत्रित करने के लिए समय देना सरकार की नाकामी को दिखाता है कि अगर आपने जरूरी सामान जुटाने के लिए समय दिया है मतलब आप अपने नागरिकों तक जरूरी सामान भी नहीं पहुंचा सकते। आपने समय देने का रिस्क लिया जो कि सिर्फ और सिर्फ जनता के समझदारी की वजह से ही हुआ। हम सौरभ द्विवेदी जी को गलत साबित नहीं कर रहे हैं, बस हम सभी को इतना ध्यान में रखना चाहिए कि कोई बड़ा व्यक्ति किसी का गुणगान कर रहा है तो जरूरी नहीं कि वो सत्य हो। स्वयं का विवेक लगाइए, रिसर्च करिए और समझिए कि हाँ, क्या इनकी बातों में सच्चाई है। अगर है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो फिर आप समझदार हैं। वहीं अब आपको हम ये बताते हैं कि क्यों New Zealand Coronavirus को कंट्रोल करने में भारत से अभी बहुत पीछे है। जो सबसे बड़ी बात है कि न्यूजीलैंड देश की कुल आबादी पचास लाख से कम है। क्या आप सोच सकते हैं मात्र पचास लाख, जो कि भारत में एकमात्र एक किसी राज्य की राजधानी वाले शहर की होती है, वो न्यूजीलैंड की पूरे देश की आबादी है। वहीं भारत की जनसंख्या है एक अरब चालीस करोड़। भारत और न्यूजीलैंड की जनसंख्या का कोई अनुपात ही नहीं है। न्यूजीलैंड की जनसंख्या भारत की जनसंख्या का एक प्रतिशत भी नहीं है। दोनों देशों ने एक ही समय पर लॉकडाउन किया। न्यूजीलैंड में आज की डेट के बारह सौ पचास Coronavirus के मरीज हैं और भारत में पाँच हज़ार कोरोना के मरीज हैं। पचास लाख मात्र की जनसंख्या होने के बाद भी भारत के अनुपात में न्यूजीलैंड में बाईस प्रतिशत मरीज हैं, लेकिन जनसंख्या अनुपात एक प्रतिशत का भी नहीं है। अगर सही मायनों में माना जाए तो दुनिया में सबसे अच्छा Coronavirus को कंट्रोल करने का काम अभी तक भारत ने ही किया है। अगर भारत के लोगों ने न्यूजीलैंड के लोगों जैसी समझदारी दिखाई होती तो आज भारत में स्थिति Coronavirus खत्म होने के कगार पर होती। तो पीपल्स, अब इस वीडियो में हमने दो टॉपिक को कवर किया है। पहला, Coronavirus पर भारत ने दुनिया में सबसे बेहतरीन काम किया। दूसरा, कि किसी की बात जरूरी नहीं कि सच हो। स्वयं के विवेक का उपयोग कीजिए, दुनिया से अपडेट रहिए और the Hindustan mirror को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।